नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में Phrasal verb से रिलेटेड practice set लिया है। इस practice set में 30 क्वेश्चन कवर करेंगे। आप लोगों को जरूर बताना कि आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक से दो दिन में मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और आप सभी लोग जो है यूट्यूब चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल ज्वाइन करते ही आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ होगी वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगी और उसका पासवर्ड आपको चैनल के मेंबरशिप सेक्शन में आपको मिल जाएगा। जब आप सभी लोग चैनल को ज्वाइन कर लेंगे तो आपके यूट्यूब के होम पेज पे मेंबरशिप का ऑप्शन खुल जाएगा, तो उसमें आपको सभी वीडियोस की जो पीडीएफ का पासवर्ड होगा वो आपको मिल जाएगा। पीडीएफ के लिए जो है आप लोग टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिए, लिंक जो है वीडियो का डिस्क्रिप्शन में है। और कैसे आपको ज्वाइन करना है और कैसे आपको पीडीएफ मिलेगा इस पर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आप चैनल पर जाकर चेक कर सकते हैं। लास्ट में आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। और लास्ट में एक क्वेश्चन आपको पूछते हैं 31, तो उसका भी आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट की चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और आप सभी लोग जो है लाइव चैट में भी आंसर देते रहिए, मैं सभी के कमेंट्स जो है रीड कर रहा हूँ। सबसे पहला जो question, question number one, he blank her simple behaviour. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका सी करेक्ट हो जाएगा, he fell for her simple behaviour. Option यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। फॉल का जो सेकंड फॉर्म होता है ये होता है फेल, आप लोग यहाँ पे देख लीजिए फॉल का सेकंड फॉर्म फेल होता है। तो फॉल फॉर का मतलब क्या होता है, तो फॉल फॉर का जो मतलब होता है ये होता है to fall in love with, मतलब कि किसी से प्यार होना, या फिर to becomes a victim of, मतलब कि शिकार होना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा he fell for her simple behaviour, मतलब कि वह उसके सीधे साधे व्यवहार पर फिदा हो गया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग समझ लीजिए फॉल फॉर का मतलब होता है कि प्यार होना, to fall in love with, या फिर शिकार होना, to becomes a victim of. आप सभी लोग इसका मतलब याद रखिएगा। फॉल का सेकंड फॉर्म यहाँ पे लिखा हुआ है फेल, तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा वह उसके सीधे साधे व्यवहार पर फिदा हो गया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगले जो question, question number two, finally I blank the difficulties and court cases. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, finally I got over the difficulties and court cases, option A correct हो जाएगा। अगर बात की जाए गेट का जो सेकंड फॉर्म होता है, गेट का सेकंड फॉर्म होता है ये गॉट होता है। गेट ओवर का मतलब क्या होता है, तो गेट ओवर का जो मतलब होता है ये होता है टू ओवरकम, मतलब कि पार पाना, किसी भी चीज़ से पार पाना, इसका मतलब होता है गेट ओवर का। गेट का जो सेकंड फॉर्म है ये गॉट होता है, तो यहाँ पे ये लिखा हुआ है, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा।
Finally I got over the difficulties and court cases, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा अंत में मैं कठिनाइयों और अदालती मामलों से पार पा गया। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। गेट ओवर का मतलब होता है टू ओवरकम, मतलब कि पार पाना किसी भी चीज़ से। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number third, the doors blank when the storm came. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, फ्लू ओपन। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे फ्लाई का जो सेकंड फॉर्म होता है ये होता है फ्लू, तो ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। फ्लाई ओपन का मतलब होता है टू ओपन सडनली, मतलब कि अचानक से खुल जाना। तो फ्लाई ओपन का मतलब होता है टू ओपन सडनली, मतलब कि अचानक से खुल जाना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा the doors flew open when the storm came, मतलब कि तूफान आया तो अचानक से दरवाजे खुल गए। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। आप सभी लोग याद रखिएगा, फ्लाई ओपन का मतलब होता है टू ओपन सडनली, मतलब कि अचानक से खुल जाना। ऑप्शन यहाँ पे इसका बी करेक्ट हो जाएगा। तूफान आया तो अचानक से दरवाजे खुल गए, इसका मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number four, you must blank this routine for better result. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे सेंटेंस का राइट ऑप्शन हो जाएगा, ये हो जाएगा बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, फॉलो अप। तो फॉलो अप का मतलब क्या होता है? तो फॉलो अप का मतलब होता है टू परस्यू, मतलब कि किसी मकसद को पूरा करने हेतु। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा you must follow up this routine for better result, मतलब कि बेहतर परिणाम के लिए आपको इस रूटीन को फॉलो करना चाहिए। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। फॉलो अप का मतलब होता है टू परस्यू, मतलब कि किसी मकसद को पूरा करने के लिए हेतु। यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा बेहतर रिजल्ट के लिए आपको जो है इस रूटीन को फॉलो करना चाहिए, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number five, he and his wife are not blank well these days. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, he and his wife are not getting along well these days. तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए गेट का जो आईएनजी फॉर्म होता है ये गेटिंग होता है। तो गेट अलोंग का मतलब क्या होता है? तो गेट अलोंग का मतलब होता है हैव स्मूथ रिलेशंस, मतलब कि अच्छा संबंध होना। तो यहाँ पे जो है नोट लगा है, मतलब कि अच्छे संबंध का ना होना। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा he and his wife are not getting along well these days, मतलब कि इन दिनों उनकी और उनकी पत्नी के बीच में जो है अनबन चल रही है, मतलब लड़ाई झगड़ा चल रहा है। तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। गेट अलोंग का मतलब मैंने आपको बताया हैव स्मूथ रिलेशंस, मतलब कि अच्छा संबंध होना। यहाँ पे नोट लगा हुआ है, इस वजह से सेंटेंस का अर्थ बिल्कुल उल्टा निकलेगा। इन दिनों उनकी और उनकी पत्नी का जो है अनबन चल रही है दोनों के बीच, मतलब कि लड़ाई झगड़ा चल रहा है। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने दस फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर करें। अगला जो question, question number six, the roof blank due to heavy rains. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका डी करेक्ट हो जाएगा, फेल इन यहाँ पे डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। The roof fell in due to heavy rains, option D correct हो जाएगा। यहाँ पे फेल जो लिखा हुआ है ये फॉल की सेकंड फॉर्म है, तो फॉल की सेकंड फॉर्म यहाँ पे लिखी हुई है। तो फॉल इन का मतलब क्या होता है? तो फॉल इन का मतलब होता है टू सिंक इनवर्ड, मतलब कि अंदर की तरफ धंस जाना। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा भारी बारिश के कारण छत अंदर की तरफ जो है धंस गई, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। फॉल इन का मतलब होता है टू सिंक इनवर्ड, मतलब कि अंदर की तरफ जो है धंस जाना। ऑप्शन यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number seven, I blank you on this matter. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फॉल इन विद, ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। I fall in with you on this matter, option यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए फॉल इन विद का मतलब क्या होता है, तो फॉल इन विद का मतलब होता है टू अग्री विद, मतलब कि सहमत होना। तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा टू अग्री विद, मतलब कि सहमत होना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा I fall in with you on this matter, मतलब कि मैं इस मामले में आपके साथ हूँ, मतलब कि आपके साथ, मतलब कि सहमत हूँ। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number eight, stock prices have blank. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। Stock prices have fallen off, option यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फॉल का जो थर्ड फॉर्म होता है ये होता है फॉल इन, यहाँ पे जो लिखा हुआ है। तो यहाँ पे फॉल ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा, तो फॉल ऑफ का मतलब हो जाएगा टू बिकम लेस या फिर डिक्रीज, मतलब कि कम होना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा stock prices have fallen off, मतलब कि स्टॉक की जो कीमतें हैं ये गिर गई हैं, मतलब कि कम हो गई हैं। तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फॉल ऑफ का मतलब होता है कम होना, मतलब टू बिकम लेस या फिर डिक्रीज, मतलब कि कम होना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा स्टॉक की कीमतें गिर गई हैं या फिर कम हो गई हैं। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number nine, we should not blank them without any rhyme or reason. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। फेल आउट विद, ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। फॉल की जो सेकंड फॉर्म होती है ये फेल होती है। तो यहाँ पे फॉल आउट विद का मतलब क्या हो जाएगा, तो इसका जो मतलब हो जाएगा फॉल आउट विद का ये हो जाएगा टू क्यूरल विद, मतलब कि झगड़ा होना। तो इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा हमें बिना किसी तुक या कारण के उनके साथ झगड़ा नहीं करना चाहिए। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number ten, the plans blank due to your misdemeanour. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे फॉल की जो सेकंड फॉर्म होती है ये फेल होती है, आप सभी लोग याद रखिएगा।
तो यहाँ पे फॉल थ्रू का मतलब मैं आपको बता देता हूँ। तो फॉल थ्रू का मतलब क्या होता है? टू फेल, मतलब कि असफल होना। तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा the plans fail through due to your misdemeanour, मतलब कि आपके दुराचार के कारण प्लान्स असफल हो गया। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। फॉल थ्रू का मतलब होता है टू फेल, मतलब कि असफल होना। ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। फॉल की सेकंड फॉर्म फेल लिखी हुई है यहाँ पे, और फॉल थ्रू का मतलब होता है कि फेल हो जाना, मतलब कि असफल होना। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा आपके दुराचार के कारण प्लान्स असफल हो गया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number 11, I blank going to school. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 11 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। I feel like going to school. तो यहाँ पे फील लाइक का मतलब क्या हो जाएगा? तो फील लाइक का मतलब हो जाएगा to be excited to do something, मतलब कि किसी काम को करने का इच्छुक होना। ऑप्शन यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा I feel like going to school, मतलब कि मुझे स्कूल जाने का मन कर रहा है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। फील लाइक का मतलब मैंने आपको क्या बताया, to be excited to do something, मतलब कि किसी काम को करने का इच्छुक होना। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 12, I am unable to blank the meaning of his ambiguous statement. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 12 का राइट ऑप्शन हो जाएगा, ये हो जाएगा फिगर आउट। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। फिगर आउट का मतलब क्या होता है? फिगर आउट का मतलब होता है टू अंडरस्टैंड, मतलब कि समझ पाना। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। I am unable to figure out the meaning of his ambiguous statement. यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा मैं उनके अस्पष्ट बयान का अर्थ समझने में असमर्थ हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। फिगर आउट का मतलब होता है टू अंडरस्टैंड, मतलब कि समझ पाना। तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा मैं उनके अस्पष्ट बयान का अर्थ समझने में असमर्थ हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number 13, the reporter tried to blank some information. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा फिश फॉर। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। The reporter tried to fish for some information, option A correct हो जाएगा। फिश फॉर का मतलब क्या होता है? फिश फॉर का मतलब होता है टू सीक समथिंग बाई, मतलब कि पाने का प्रयास करना, कोई भी चीज़ पाने का प्रयास करना। तो टू सीक समथिंग बाई इसका मतलब होता है फिश फॉर का मतलब। तो the reporter try to fish for some information, तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा रिपोर्टर ने कुछ जानकारी हासिल करने की कोशिश की। तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा फिश फॉर का मतलब होता है कुछ भी चीज़ पाने की प्रयास करना या फिर कोशिश करना, to seek something by. Option यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 14, I am blank them in my business, soon I will leave them behind. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गेनिंग ऑन, ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा।
जो गेन का आईएनजी फॉर्म होता है ये होता है गेनिंग। तो यहाँ पे जो लिखा हुआ है, तो गेन ऑन का मतलब क्या होता है? गेन ऑन का मतलब क्या होता है? तो गेन ऑन का मतलब होता है to come close to someone, मतलब कि नज़दीक आना। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा I am gaining on them in my business, soon I will leave them behind. यहाँ सेंटेंस का मतलब हो जाएगा मैं जल्द ही अपने बिजनेस में उनसे लाभ प्राप्त कर रहा हूँ, मैं उन्हें पीछे छोड़ दूंगा। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। गेन ऑन का मतलब होता है to come close to someone, मतलब कि नज़दीक आना। ऑप्शन यहाँ पे इसका जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15, good news are blank religious books in market. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 15 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, getting about option B correct हो जाएगा। गेट का जो आईएनजी फॉर्म है ये है गेटिंग। तो गेट अबाउट का मतलब क्या होता है? तो गेट अबाउट का जो मतलब होता है ये होता है स्प्रेड, मतलब कि कि फैल जाना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा good news are getting about religious books in market, मतलब कि बाजार में धार्मिक किताबों को लेकर अच्छी खबरें मिल रही हैं। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे गेट अबाउट का मतलब मैंने आपको क्या बताया, स्प्रेड या फिर मूव अराउंड। ऑप्शन यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा good news are getting about religious books in market, मतलब कि बाजार में धार्मिक किताबों को लेकर अच्छी खबरें मिल रही हैं। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर करें। अगला जो question, question number 16, I am doing my best to blank the truth. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, I am doing my best to get at the truth. तो यहाँ पे गेट एट का मतलब क्या होता है? तो गेट एट का मतलब होता है टू अंडरस्टैंड या फिर टू रीच सक्सेसफुली, मतलब कि टू अंडरस्टैंड मतलब कि समझ जाना या फिर टू रीच सक्सेसफुली मतलब कि तक पहुंचना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा I am doing my best to get at the truth, मैं सच्चाई तक पहुंचने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। गेट एट का मतलब होता है टू अंडरस्टैंड या फिर टू रीच सक्सेसफुली, मतलब कि समझ जाना या फिर किसी तक पहुंचना। तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा मैं सच्चाई तक पहुंचने की पूरी कोशिश कर रहा हूँ। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, the thieves blank all my belongings. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा, गॉट अवे विद, ऑप्शन यहाँ पे इसका बी करेक्ट हो जाएगा।
गेट का जो सेकंड फॉर्म होता है ये गॉट होता है। तो गॉट अवे विद का मतलब क्या होता है? गॉट अवे विद का मतलब जो होता है ये होता है टू डू समथिंग रॉन्ग, मतलब कि कोई गलत काम करना। गेट अवे विद का मतलब होता है टू डू समथिंग रॉन्ग, मतलब कि कोई गलत काम करना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा the thieves got away with all my belongings, मतलब कि चोर मेरा सामान लेकर भाग गया। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 18, I will blank to you soon. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 18 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। गेट बैक का मतलब क्या होता है? तो गेट बैक का मतलब होता है टू रिटर्न, मतलब कि लौटना। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा I will get back to you soon. Option यहाँ पे इसका डी करेक्ट हो जाएगा। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा मुझे जल्द ही तुम्हारे पास लौटना है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। गेट बैक का मतलब होता है टू रिटर्न, मतलब कि लौटना। ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 19, please blank to your work. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गेट डाउन। ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। गेट डाउन का मतलब क्या होता है? तो गेट डाउन का मतलब होता है to direct attention towards something, मतलब कि किसी कार्य की तरफ ध्यान लगाना। तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा गेट डाउन का to direct attention towards something, मतलब कि किसी कार्य की तरफ ध्यान लगाना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा please get down to your work, मतलब कि कृपया अपने काम पर लग जाइए। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number 20, you can blank and blank tomorrow. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो है गेट हो जाएगा और यहाँ पे जो है ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पे गेट और ऑफ का मतलब क्या हो जाएगा? तो गेट ऑफ का मतलब हो जाएगा to leave work with permission, मतलब कि काम से आधिकारिक अवकाश मिलना। तो यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा to leave work with permission, मतलब कि काम से आधिकारिक अवकाश मिलना। गेट ऑफ का मतलब होता है। सेंटेंस का मतलब हो जाएगा you can get an off tomorrow, मतलब कि आपको कल छुट्टी मिल सकती है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन 21, he blank well with all his neighbours. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा, gets on option D correct हो जाएगा। He gets on well with all his neighbours. तो यहाँ पे इस, इसका मतलब हो जाएगा गेट ऑन का। तो यहाँ पे गेट ऑन का जो मतलब हो जाएगा ये हो जाएगा टू मेक प्रोग्रेस, मतलब कि प्रगति करना, या फिर to be on harmonious terms, मतलब कि अच्छा संबंध होना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा he gets on well with all his neighbours, मतलब कि वह अपने सभी पड़ोसियों के साथ अच्छा व्यवहार करता है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। और गेट ऑन का मतलब मैंने आपको क्या बताया, to be on harmonious terms, मतलब कि अच्छा संबंध होना, या टू मेक प्रोग्रेस मतलब कि प्रगति करना।
ये गेट ऑन का मतलब होता है। सेंटेंस का जो अर्थ हो जाएगा he gets on well with all his neighbours, वह अपने सभी पड़ोसियों के साथ जो है अच्छा व्यवहार करता है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number 22, I want to blank my bad habits. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 22 का राइट ऑप्शन हो जाएगा गेट रिड ऑफ। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। I want to get rid of my bad habits. तो गेट रिड ऑफ का मतलब क्या होता है? तो गेट रिड ऑफ का मतलब होता है टू डिस्पोज ऑफ या फिर टू लीव, मतलब कि छुटकारा पाना। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा I want to get rid of my bad habits, मतलब कि मैं अपनी बुरी आदतों से छुटकारा पाना चाहता हूँ। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। गेट रिड ऑफ का मतलब होता है टू डिस्पोज ऑफ या फिर टू लीव, मतलब कि छुटकारा पाना। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 23, he will blank your problems as he hardly cares. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे प्रॉब्लम्स की बात की गई है, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे इसका सी करेक्ट हो जाएगा। गेट राउंड का मतलब जो है दो होता है, एक प्रॉब्लम्स के साथ होता है, एक जो है किसी संबंध के साथ, किसी के भी साथ हो सकता है। तो यहाँ पे मैं दोनों अर्थ आपको बताऊंगा। तो गेट राउंड का मतलब क्या होता है, जब प्रॉब्लम्स के बारे में बात की जाएगी, गेट राउंड का मतलब क्या हो जाएगा, तो गेट राउंड का जो मतलब हो जाएगा ये हो जाएगा अवॉइड अ प्रॉब्लम, मतलब कि किसी समस्या से बचने के लिए रास्ता ढूंढ लेना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा he will get round your problems as he hardly cares. यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा वह आपकी समस्याओं के इर्द गिर्द घूमेगा क्योंकि वह शायद ही परवाह करता है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। गेट राउंड का मतलब मैंने आपको क्या बताया, अवॉइड अ प्रॉब्लम, मतलब कि किसी समस्या से बचने के लिए रास्ता ढूंढ लेना। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 24, you will have to blank them blank to join your team. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। अभी मैंने आपको गेट राउंड का मतलब मैंने आपको बताया, गेट राउंड का मतलब मैंने आपको प्रॉब्लम्स में जो है बताया था, क्या ये बताया, इसका मतलब अवॉइड अ प्रॉब्लम, मतलब कि किसी समस्या से बचने के लिए रास्ता ढूंढना। और यहाँ पे भी इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा गेट और यहाँ पे राउंड। तो यहाँ पे पहले वाले में गेट आएगा, दूसरे वाले में राउंड आएगा। तो गेट राउंड का जो मतलब हो जाएगा, गेट राउंड का यहाँ पे जो मतलब हो जाएगा समवन के साथ, ये हो जाएगा to persuade someone to do what you want, मतलब कि किसी को कुछ करने के लिए मना करना। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो अर्थ हो जाएगा ये हो जाएगा आपको उन्हें अपनी टीम में शामिल करने के लिए गोल करना होगा। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। आपको मैंने गेट राउंड का ऊपर मतलब बताया था प्रॉब्लम्स के साथ, और नीचे मैंने आपको संबंध के साथ बताया, दोनों का अर्थ मैंने आपको समझा दिया। I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगला जो question, question number 25, if you work hard you will blank this task in a week. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा।
तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 25 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा, गेट थ्रू। गेट थ्रू का मतलब क्या होता है? तो गेट थ्रू का मतलब होता है टू फिनिश, मतलब कि कोई कार्य पूरा करना, या फिर असिस्ट इन फिनिशिंग, मतलब कि पूरा करने में सहायता करना। तो यहाँ पे गेट थ्रू का मतलब हो जाएगा, सेंटेंस का जो अर्थ हो जाएगा if you work hard you will get through this task in a week, मतलब कि अगर आप मेहनत करेंगे तो एक हफ्ते में आप इस काम को पूरा कर लेंगे। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। गेट थ्रू का मतलब मैंने आपको क्या बताया, टू फिनिश मतलब कि कोई कार्य को पूरा करना, या फिर असिस्ट इन फिनिशिंग मतलब कि कार्य को पूरा करने में सहायता करना। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 26, I blank at six A M every day. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 26 का राइट ऑप्शन हो जाएगा गेट अप। ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। गेट अप का मतलब क्या होता है? तो गेट अप का जो मतलब होता है टू राइज फ्रॉम बेड, मतलब कि जागना। ऑप्शन यहाँ पे इसका बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। I get up at six A M every day, मैं रोज सुबह छः बजे उठता हूँ, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। और गेट अप का मतलब होता है टू राइज फ्रॉम बेड, मतलब कि जागना। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 27, the chief guest blank the prizes. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 27 का राइट ऑप्शन हो जाएगा गिव अवे। तो गिव जो है ये गिव का जो है सेकंड फॉर्म है, आप लोग यहाँ पे देख लीजिए। तो यहाँ पे मैं बता देता हूँ आपको गिव अवे का मतलब क्या होता है। गिव अवे का जो मतलब होता है ये होता है टू डिस्ट्रीब्यूट या फिर टू रिवील, मतलब कि बांटना या फिर उजागर करना। तो यहाँ पे इसका सेंटेंस का मतलब हो जाएगा the chief guest give away the prizes. तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा मुख्य अतिथि ने पुरस्कार प्रदान किए, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। गिव अवे का मतलब मैंने आपको क्या बताया, टू डिस्ट्रीब्यूट मतलब कि बांटना या फिर टू रिवील मतलब कि उजागर करना। तो यहाँ पे जो है बांटने की बात की गई है प्राइजेस की, ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला जो question, question number 28, the daughter in law blank to her in law demands. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे जो गिव है, गिव का सेकंड फॉर्म है जो गिव होता है, तो गिव इन का मतलब क्या हो जाएगा, गिव का जो सेकंड फॉर्म है गिव होता है, आप सभी लोग याद रखिए। तो गिव इन का जो मतलब हो जाएगा ये हो जाएगा टू अग्री या फिर टू सरेंडर या फिर टू सबमिट, मतलब कि टू अग्री मतलब कि मान जाना या फिर टू सरेंडर मतलब कि समर्पण कर देना या फिर टू सबमिट मतलब कि सौंपना। तो यहाँ पे सेंटेंस का जो अर्थ हो जाएगा the daughter in law Give in to her in law demands, मतलब कि बहू ने ससुराल वालों की मांगों को जो है मान लिया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो question, question number 29, she has blank smoking, तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। शी हैज़ ब्लैंक स्मोकिंग, तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, given up option A correct हो जाएगा। यहाँ पे जो गिव का थर्ड फॉर्म होता है ये होता है गिवन, आप सभी लोग याद रखिएगा। हैज़ के साथ जो है वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है, तो गिव का थर्ड फॉर्म जो है गिवन होता है। तो गिव अप का मतलब क्या होता है? गिव अप का मतलब होता है टू लीव, मतलब कि मतलब कि छोड़ देना, या फिर टू स्टॉप डूइंग समथिंग, मतलब कि त्याग देना। गिव अप का मतलब क्या होता है? तो गिव अप का मतलब होता है टू लीव, मतलब कि छोड़ देना, या फिर टू स्टॉप डूइंग समथिंग, मतलब कि त्याग देना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा she has given up smoking, मतलब कि उसने धूम्रपान छोड़ दिया है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, blank if you are willing to get success in your business. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 30 का राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन यहाँ पे बी, ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। गो अहेड, ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। गो अहेड का मतलब क्या होता है? तो गो अहेड का मतलब होता है टू स्टार्ट या फिर कंटिन्यू टू डू समथिंग, मतलब कि किसी कार्य को शुरू करना या फिर किसी कार्य को जारी रखना। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा go ahead with you are willing to get success. तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा go ahead if you are willing to get success in your business. तो यहाँ पे सेंटेंस का जो अर्थ हो जाएगा, यदि आप अपने बिजनेस में सफलता पाने में इच्छुक हैं तो आगे बढ़ें, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। गो अहेड का मतलब मैंने आपको क्या बताया, टू स्टार्ट मतलब कि किसी कार्य को शुरू करना, या फिर कंटिन्यू टू डू समथिंग मतलब कि किसी कार्य को जारी रखना। आप सभी लोगों को मैंने बता दिया है इसका मतलब। अगला जो क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 31, I will blank with them on this issue. तो इसमें आप लोग सोच लीजिए इसका राइट ऑप्शन क्या होगा। तो क्वेश्चन नंबर 31 का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा। थैंक यू फ्रेंड्स, आप लोगों ने 30 में से कितना स्कोर किया है कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और अपने 10 फ्रेंड्स में वीडियो को जरूर शेयर करें। आप लोग जब वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं तभी मुझे एक न्यू वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो आप लोग वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करिए। अगर आप लोग चैनल पर पहले आप विजिट किए, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।